हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं PTET 2021 की सेकंड लिस्ट कब तक जारी कर दी जाएगी और इसकी जो है फाइनल कटअप सेकंड लिस्ट की क्या रहने वाली है, पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। और दोस्तों, किन किन कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा, कितनी स्कोर रहेगी, पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि अगर इतनी स्कोर आपकी रहती है तो आपकी कौन-कौन सी कॉलेज मिलने की चांस है। पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए दोस्तों स्किप मत करिएगा। और अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि PTET से कोई भी जुड़ी हुई अपडेट आती है, चाहे नोटिस आती है, तो सबसे पहले हम अपने चैनल study zone के माध्यम से आप तक शेयर करते रहते हैं। तो दोस्तों चलिए अब बात कर लेते हैं PTET की जो है रिज़ल्ट, इसकी स्कोर और इसकी जो है कटअप कितनी गिरने वाली है, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में दी जाएगी। तो दोस्तों पहले बात कर लेते हैं इसकी कटअप के बारे में। तो दोस्तों कटअप 5 से 10 अंक घटने वाले हैं, क्योंकि काफ़ी जो सीट्स हैं खाली हैं, क्योंकि जो आपको पता है कि फर्स्ट लिस्ट का अपवर्ड मूवमेंट जो पूरी हो चुकी है और उसमें काफ़ी सीटें खाली रह चुकी हैं। तो इसको लेकर जो आपकी सेकंड राउंड की जो लिस्ट निकाली जा रही है उसमें जो आपकी कटअप काफ़ी कम रहने वाली है, 5 से 10 अंक से भी ज़्यादा जो है आपकी कटअप कम रह सकती है। और दोस्तों आपकी जो बात कर लेते हैं जो ओबीसी, जनरल और ईडब्ल्यूएस की कितनी स्कोर पर सिलेक्शन हो सकती है, तो दोस्तों वो तो आपकी कॉलेज के हिसाब से है कि आपने कितनी कॉलेज चुनी है। पर दोस्तों मैं भी कहा जा रहा है कि जो मैं भी अब हम आपको बताते हैं कि अगर 330 या 350 के बीच में अगर आपकी स्कोर बनती है तो आपकी जो है कॉलेज की सिलेक्शन हो सकती है। तो इसको लेकर आपकी स्कोर इतनी बनती है तो आपको कॉलेज 100% ही मिल जाएगा, क्योंकि दोस्तों बहुत ज़्यादा सीट खाली है और इस सीट को लेकर थर्ड लिस्ट भी जारी कर किया जा सकता है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि इसकी जो है लिस्ट कब तक आ जाएगी। इसको जो जैसा कि दोस्तों आज हो गया 2 जनवरी हो गया, आपकी 6 जनवरी तक जो है आपकी लिस्ट आने की पूरी चांसेस है, क्योंकि जो पहला राउंड का लिस्ट था अपवर्ड मूवमेंट वो जो है पूरा उसकी प्रोसेस कर चुकी है। अब ये सेकंड लिस्ट आपकी 2 से 4 दिन के अंदर जो है आपकी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया, तो पसंद आया तो लाइक जरूर करिएगा और ऐसे ही हर अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल study zone को आज ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अगर और कोई भी अपडेट आती है आपकी PTET की तरफ से तो हम अपने चैनल study zone के माध्यम से सबसे पहले आपको वो इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।